दोस्तों welcome back to my yt channel. Motorola one fusion plus जिसकी चर्चा आजकल चारों तरफ चल रही है, वाकई में ये स्मार्टफोन तारीफ़ करने लायक है। एक्चुअल में जब मैं ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर में था तो मेरे पास में मोटो जी थर्ड जनरेशन वाला स्मार्टफोन था और आपको मैं बताता हूँ उसकी जो कैमरा क्वालिटी थी वो काफ़ी ज़बरदस्त थी। उस लाइनअप के बाद में मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया मोटोरोला का एज प्लस, जो कि आया था सत्तर हज़ार के प्राइसिंग के आसपास में। इसकी प्राइसिंग काफ़ी ज़्यादा थी, लेकिन उस लाइनअप के बाद में अभी मोटोरोला ने जो ये सेवनटीन थाउजेंड वाला स्मार्टफोन आपके सामने पेश किया है वो काफ़ी ज़बरदस्त स्मार्टफोन है, दमदार स्मार्टफोन है। तो इस दमदार स्मार्टफोन को कंपेयर करेंगे हम लोग Realme के एक दमदार स्मार्टफोन से जिसका नाम है Realme X2। दोनों ही स्मार्टफोन का कंपैरिजन करेंगे और आपको बताएंगे कि आज की जनरेशन में आपके लिए बेस्ट चॉइस कौन सा बन सकता है। सो बने रहेगा इस वीडियो में। You are watching my YouTube channel Techexplainer india. चलिए जानते कुछ बढ़िया। डिज़ाइन की बात किया जाए तो motorola one fusion plus में प्लास्टिक का बैक और प्लास्टिक का फ्रेम मिलता है, फ्रंट साइड ग्लास का मिल जाता है, 210 ग्राम का वेट मिलता है और 9.6 mm की थिकनेस मिल जाती है। Realme X2 की जहां तक बात है तो यहाँ पे आपको ग्लास का फ्रंट और ग्लास का बैक मिल जाता है, साथ ही प्लास्टिक का फ्रेम मिलता है। डिज़ाइन डिपार्टमेंट में दोस्तों बुरा मत मानना, यहाँ पे Realme X2 में एक बेटर बिल्ड क्वालिटी आपको मिलती है। दोनों स्मार्टफोन डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है, लेकिन एक बिल्ड क्वालिटी की अगर बात की जाए तो वहाँ पे Realme X2 better है, क्योंकि यहाँ पे आपको फ्रंट बैक पैनल दोनों तरफ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिल जाता है और motorola one fusion plus में आपको प्लास्टिक का बैक और प्लास्टिक का फ्रेम मिलता है। फ्रंट साइड पर ग्लास जरूर मिलता है, लेकिन वहाँ पे जो प्रोटेक्शन है वो सिंपल ग्लास वाला मिलता है। लेकिन दोस्तों motorola one fusion plus में जो बैक पैनल पे फिनिशिंग मिल जाती है वो किसी ग्लास से कम नहीं मिलती। एक नज़र में अगर आप देखोगे तो ऐसा लगेगा नहीं आपको कि प्लास्टिक का बॉडी दिया गया है बैक पैनल पे। 5000 मिली एम्पेयर आवर वाली बैटरी है तो ऑब्वियसली इसका वेट भी ज़्यादा होगा, साथ ही साथ जो मोटाई है फ़ोन की वो भी काफ़ी ज़्यादा है। डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी में फिलहाल के लिए Realme X2 better है। डिस्प्ले की बात किया जाए तो motorola one fusion plus में 6.5 इंचेस वाली एक full HD plus IPS LCD display मिल जाती है, जबकि Realme X2 में 6.4 इंचेस वाली full HD plus super AMOLED display मिल जाती है। दोस्तों डिस्प्ले डिपार्टमेंट में भी Realme X2 के पास में एक बेटर डिस्प्ले डिपार्टमेंट मौजूद है, because यहाँ पे आपको 6.4 इंचेस वाली एक super AMOLED full HD plus display मिल जाती है। यहाँ पे इसका PPI number भी ज़्यादा है और साथ ही साथ स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी काफ़ी ज़्यादा है। और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी Realme X2 आपको फ्रंट पैनल पे प्रोवाइड करता है, जबकि motorola one fusion plus में आपको सिंपल ग्लास का प्रोटेक्शन फ्रंट पैनल पे मिलता है। लेकिन यहाँ पे motorola one fusion plus का फायदा ये है कि यहाँ पे आपको एक फुल व्यू डिस्प्ले मिल जाती है। दोस्तों अगर आप COD खेलते हो या फिर पबजी खेलते हो तो ऐसी चीज़ों के लिए ये स्मार्टफोन काफ़ी बढ़िया हो सकता है। सत्रह हज़ार की प्राइस रेंज में फुल व्यू डिस्प्ले मिलना आज की डेट में काफ़ी मुश्किल चीज़ है। अब वो आप पे डिपेंड करेगा कि आपको एक सुपर एमोलेड वाली छोटी डिस्प्ले चाहिए या फिर आईपीएस पैनल वाली एक फुल व्यू डिस्प्ले चाहिए। हार्डवेयर की बात किया जाए तो दोनों ही स्मार्टफोन में क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 730G chipset मिलता है, जो कि आपको एट एन एम प्रोसेस पे बना हुआ मिलता है, साथ ही 2.2 गीगाहर्ट्ज़ की मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी प्रोवाइड करता है।
दोस्तों देखिए, हार्डवेयर के डिपार्टमेंट में भी यहाँ पे दोनों ही स्मार्टफोन में क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 730G चिपसेट दिया गया है, जो कि काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर है। सीपीयू एंड जीपीयू परफॉर्मेंस में एड्रेनो 618 आपको यहाँ पे भी मिलता है दोनों ही स्मार्टफोन में। It means gaming performance में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दूसरी चीज आती है सॉफ्टवेयर। तो देखिए सॉफ्टवेयर में आपको Realme X2 custom UI provide करता है, जो कि Realme UI है। और आप सभी लोग जानते हो कि कस्टम UI में कई तरीके के ब्लॉटवेयर्स होते और कई तरीके के बग्स होते। तो यहाँ पे इससे अच्छा तो ये है कि आप स्टॉक एंड्रॉयड को अपना लीजिए, जो कि आपको Motorola One Fusion Plus provide करता है। आपको एक क्लीन स्टॉक एंड्रॉयड इंटरफेस मिलता है और एक फायदा इसका ये भी है कि आपको जो अपडेट होता है वो बहुत जल्दी मिल जाता है। इसी वजह से यहाँ पे हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट में मैं तो motorola one fusion plus को ही सजेस्ट करूंगा। कैमरास की अगर बात किया जाए तो motorola one fusion plus में 64 MP का क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है, 64 प्लस 8 प्लस 5 प्लस 2 के कॉम्बिनेशन वाला। साथ में फ्रंट साइड पे 16 MP का पॉपअप सेल्फी कैमरा मिल जाता है। Realme X2 में भी 64 MP का क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है, 64 प्लस 8 प्लस 2 प्लस 2 की कॉम्बिनेशन वाला। साथ में फ्रंट साइड पे 32 MP का सेल्फी कैमरा मिल जाता है। दोस्तों कैमरा डिपार्टमेंट में Realme X2 and Motorola One Fusion Plus दोनों में 64 MP का क्वाड कैमरा सेटअप आपको मिल रहा है। बस फर्क इतना ही है कि 5 MP का माइक्रो लेंस आपको motorola one fusion plus में मिलता है और Realme X2 में 2 MP का माइक्रो लेंस मिल जाता है। It means यहाँ पे जो कैमरा को परफॉर्मेंस है वो आपको Motorola One Fusion Plus better provide करेगा। और ये तो जग जाहिर है कि मोटोरोला का जो कैमरा परफॉर्मेंस होता है वो काफ़ी बेटर होता है। मोटोरोला के कैमरा ऑप्टिमाइजेशन की बराबरी रियलमी तो नहीं कर सकता दोस्तों। यहाँ पे फ्रंट कैमरा की अगर बात है तो 32 MP का सेल्फी कैमरा आपको Realme X2 provide करता है, जबकि यहाँ पे motorola one fusion plus में 16 MP का पॉपअप सेल्फी कैमरा मिलता है। In my opinion popup selfie camera के आपको दो फायदे मिल जाते हैं। सबसे पहली चीज तो आपको एक फुल व्यू डिस्प्ले मिल जाती है और दूसरी चीज जो फोन होता है वो काफी स्टाइलिश लगता है देखने में। वैसे आपकी क्या राय है आप भी बता सकते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, लेकिन कैमरास के मामले में यहाँ पे Motorola One Fusion Plus better होगा। बैटरी की अगर बात किया जाए तो Motorola One Fusion Plus में 5000 मिली एम्पेयर आवर वाली बैटरी के साथ में 18 वाट की टर्बो पावर चार्जिंग टेक्नोलॉजी मिलती है। Realme X2 में 4000 मिली एम्पेयर आवर वाली बैटरी के साथ में 30 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको मिलता है V O C four point zero charging support के साथ में। बैटरी डिपार्टमेंट में Motorola One Fusion Plus एक बढ़िया स्मार्टफोन है। 18 वाट की चार्जिंग टेक्नोलॉजी आपको यहाँ पे मिलती है, जो कि सफिशिएंट है आपका फ़ोन चार्ज करने के लिए। अगर आप 15 मिनट अपना फ़ोन चार्ज करते हो तो 11 घंटे का बैटरी बैकअप यहाँ पे आपको मिलता है। और क्या चाहिए? वही कल मैंने आपसे बोला था कि बड़ी-बड़ी स्मार्टफोन कंपनियां अपने स्मार्टफोन में छोटी बैटरीज अवेलेबल करवाती है और 30 वाट, 40 वाट, 50 वाट तक की चार्जिंग टेक्नोलॉजी आपको प्रोवाइड करती है। होता क्या एक्चुअल में जब स्मार्टफोन में अपडेट आता है तो बैटरी ड्रेन वाला इशू होता है, तो कंपनी सोची कि पहले ही क्यों ना हम लोग चार्जिंग टेक्नोलॉजी बढ़ा करके दे दे। मोटोरोला के साथ में ये इशू नहीं मिलेगा आपको। 18 वाट की चार्जिंग टेक्नोलॉजी सफिशियंट है फ़ोन चार्ज करने के लिए और एक अच्छी बैटरी भी दी गई है यहाँ। दोस्तों यहाँ पे कंक्लूजन कुछ इस तरीके का है, अगर आपको एक फुल व्यू डिस्प्ले पसंद है, साथ ही साथ यहाँ पे एक बड़ी बैटरी भी होनी चाहिए, बेटर ऑप्टिमाइजेशन वाला कैमरा सेटअप होना चाहिए, साथ ही साथ popup selfie camera and stock Android जैसा क्लीन एंड्रॉयड इंटरफेस होना चाहिए, you should go for Motorola one fusion plus. Hardware के मामले में भी आपको कॉम्प्रोमाइज़ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सभी जानते हैं कि स्नैपड्रैगन 730G किस लेवल का एसओसी है। इस कंपैरिजन का तो विनर होता है motorola one fusion plus. आपकी क्या राय है आप तो जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर वीडियो पसंद आ गई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के बीच में, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। फिलहाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।